Hello everyone and I welcome you all to my channel Exploring Delhi with Aadya. So guys, Diwali shopping की सीरीज़ में आज मैं आपको लेकर आ गई हूँ kumhar colony, जो कि सिचुएटेड है HASTSAL UTTAM NAGAR में। यहाँ पर कैसे पहुँचना है इसका एक छोटा सा लोकेशन वीडियो मैंने वीडियो के एंड में आपको दिखाया है। सो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है उसे ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, क्योंकि उत्तम नगर थोड़ा भीड़ भाड़ वाला एरिया है, हो सकता है आप वहाँ पर मिसगाइड हो जाएं। तो अगर आप उसे देख लेंगे दो मिनट में चुटकी बजाते इस मार्केट तक डायरेक्ट पहुँच जाएंगे। फिलहाल ये मार्केट सेवन डेज़ ओपन है और यहाँ पर आप सुबह दस ग्यारह बजे पहुँच कर भी अपनी शॉपिंग कर सकते हैं। आज के इस पूरे वीडियो में मैंने आपको पूरी लोकेशन गाइड की है और साथ ही साथ यहाँ के शॉपकीपर्स का कॉन्टैक्ट नंबर और हर चीज़ का प्राइस भी बताया है। सो वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरा यानी आद्या का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। Before I start my today's video, सबसे पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाना चाहती हूँ अपने प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर से जो मुझे इस मार्केट में मिले थे, जोगिंदर कौर मैम और जसपाल सिंह सर, जो कि दोनों तिलक नगर से आए हुए थे अपनी शॉपिंग करने के लिए मार्केट में। सो, इस मार्केट में कैसे पहुँचना है आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो के एंड में मैंने पूरा लोकेशन मैप बना के दिखाया है। सिर्फ दो मिनट लगेंगे, आप अगर देख लोगे तो आप डायरेक्टली इस मार्केट में आराम से पहुँच जाओगे। अंदर ये मार्केट बहुत बड़ी है और थोड़ी से घुमावदार मोड़ों से आप यहाँ पर पहुँच जाओगे। और जैसे ही मैं यहाँ पर पहुँची तो आप देख सकते हो ज़ोरों शोरों से यहाँ पर पैकिंग चल रही है। बहुत सारे शॉपकीपर्स, होलसेलर जो भी है वो यहाँ पर ख़रीदारी करने के लिए आए हुए थे। मिट्टी का जो भी सामान इस दुनिया में एग्जिस्ट करता होगा वो सब यहाँ पर मिल जाता है। बहुत शुरुआत में मैंने बहुत ही प्यारे से दिए देखे। ये जो आप इसमें नली सी देख रहे हैं, इसमें लौ डाली जाती है और उसके आसपास तेल डाला जाता है। छोटे से लेके बड़े दिए आपको यहाँ पर बहुत ही सुंदर सुंदर शेप्स में, डिज़ाइंस में मिल जाएंगे। ये मैंने सिंगल पीस का आपको प्राइस बताया है। अगर कोई पूरी पेटी लेगा जो कि एक ही डिज़ाइन में तैयार की हुई है तो उनको अलग रेट लग जाएंगे। आप चाहो तो यहाँ पर कलर दिए भी ले सकते हो या बिना कलर किए हुए रॉ में भी ले सकते हो। अगली आपको एक मैं दुकान दिखा रही हूँ, तो यहाँ पर करवा मिल रहा है या आप इसे मटकी कह सकते हो। वैसे करवा चौथ आ रहा है तो उसी के लिए तैयार किया जाता है। सो ये छोटी सी है, सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये में पूरा डेकोरेटिव आपको मिल जाएगा। छोटी छोटी ये वाली जो आप मटकियाँ देख रहे हैं, ये पूरा पैकेट है कि इन लोगों ने बना के रखा हुआ है। और ये बहुत अच्छी बात है कि जो भी लोग आ रहे हैं ना ख़रीदने के लिए, उनको हर चीज़ के क्वांटिटी के हिसाब से पैकेट्स बने हुए यहाँ पर मिल जाएंगे। एक एक दिया भी आप देख सकते हो यहाँ पे उन्होंने प्रॉपर तरीके से पैक किया हुआ है ताकि वो ख़राब ना हो। तो पीछे यहाँ पर मैं दिखा देती हूँ, चार लौ वाले दिए भी हैं, सिंगल भी हैं। एक एक करके मैंने सबके प्राइस कोट कर दिए हैं। अगर आप यहाँ पर बल्क में लेते हो, पूरी पेटी लेते हो तो आपको सस्ते पड़ जाएंगे। तो ये बहुत ही सुंदर सा डबल शेड का दिया मैंने देखा यहाँ पे सात रुपये का पर्पल ग्रीन। उसमें भी आप देख सकते हो कितनी प्यारी फिनिशिंग से गणेश जी, लक्ष्मी जी का फेस बना हुआ है। शॉप में मैं जब अंदर आई तो यहाँ पर आपको कैंडल्स के बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। दिए के साथ में आप कैंडल यहाँ पर ले सकते हो। देखो डायरेक्टली जब हम फर्श पे कैंडल जलाते हैं तो उसका मोम चिपका रह जाता है, फिर हम उसे छुड़ाते रहते हैं, बड़ा मुश्किल हो जाता है उसे साफ़ करना। तो आप यहाँ पर दियों के अंदर जो कैंडल भरा हुआ है वो ले सकते हो। और ये देखिए पूरा ये बारह दियों का बड़ा ही प्यारा सा सेट है, गिफ्टिंग के पर्पज़ से भी बड़ा ही सुंदर सा है। यही चीज़ आप अपने आसपास की शॉप्स में काफ़ी महंगा पाओगे। तो अगर आप लेना चाहते हो घर के लिए, अपनी दुकान के लिए, तो मार्केट में आ सकते हो। यहाँ पे मैं आपको एक एक सिंगल सिंगल के प्राइजेस बता रही हूँ। अगर कोई बल्क में लेगा तो उसके प्राइजेस अलग होंगे। और आप यकीन नहीं करोगे, वैसे करना भी पड़ेगा, क्यों नहीं करोगे। ये एक एक चीज़, चाहे कोई दिया टूट ही क्यों ना गया हो, उसमें भी किसी की हाथ की मेहनत लगी हुई है। उसके बाद उनको पेंट करना, उनको पैक करना, तो आपके लिए दिवाली की तैयारी आप सोचो कब से शुरू इन लोगों ने कर दी होगी। और अब फाइनली ये सारी हाथ की मेहनत आप लोगों के सामने मार्केट में आ चुकी है। सो वेदांशी हैंडीक्राफ्ट्स नाम से ये दीदी जी की शॉप मैं आपको दिखा रही हूँ। मैंने यहाँ से जो जो शॉपिंग की इस मार्केट से, वो मैं अलग आपको हॉल वीडियो में दिखा दूँगी बहुत जल्दी। तो इसमें हर साइज़ में, हर शेप में, हर डिज़ाइन में आपको बहुत ही सुंदर सुंदर आर्टिकल्स मिलेंगे। और आप देख सकते हो यार, ऐसे ही नहीं खुले कुछ भी रख दिया है, बड़ी प्यारे तरीके से पैकिंग की गई है ताकि आपको ले जाने में भी कोई दिक्कत ना हो। तो मार्केट में आप जैसे ही एंटर करोगे, लेफ्ट साइड में इनकी शॉप आपको मिल जाएगी। अगली दुकान पर आपको लेकर चल रही हूँ जहाँ पर पूरा ऐसा टेराकोटा वाला आपको बहुत ही सुंदर सुंदर मूर्तियों का कलेक्शन देखने को मिलेगा। इनके पास जो स्टार्टिंग है वो एट्टी रुपीज़ से हो जाती है। एंड इनकी शॉप का पहले आप कार्ड देख लीजिए, गगन टेराकोटा वर्क्स के नाम से है। तो यहाँ पर आपको एक से बढ़कर एक डिज़ाइंस देखने को मिलेंगे। और आगे भी एक आपको शॉप दिखाऊंगी जिसमें कि अगर आप थोड़ा एडवांस में बता के चलो तो कस्टमाइजेशन वगैरह भी हो जाता है। सामने देखिए शिव जी की मूर्ति आपको मिलेगी, लॉफिंग बुद्धा मिल जाएंगे जो कि फ़िलहाल तो लॉफ नहीं कर रहे हैं। और ये जो मूर्तियाँ मैं आपको दिखा रही हूँ ये लगभग एक फुट से डेढ़ फुट की हैं। पीछे जो आप कपल देख रहे हो ये सेट में ही आपको मिल जाता है। कपल यहाँ पे भी आगे आपको रखा हुआ मिल जाएगा। तो इनके काफ़ी बड़े बड़े साइजेस हैं। पीछे जो वाइट कलर के आप लॉर्ड बुद्धा देख रहे हैं ये एट हंड्रेड रुपीज़ का है। मतलब आप अगर इसे कॉर्नर में रखते हो या किसी को गिफ्ट करते हो ना, बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारा है। यहाँ पर आप फ्लावर वासेस देख सकते हो, बहुत ही बड़े साइज़ के हैं, लाइक इससे बड़ा क्या ही होगा, ढाई तीन फुट का ये एक फ्लावर वास है। सो इनमें कोई भी डिज़ाइन आप ले सकते हो, भैया ने बताया सबके एक ही प्राइस है। लेफ्ट में रखे हैं, राइट में रखे हैं, सबका एक ही प्राइस है। तो यहाँ पे कोई बोर्ड वगैरह नहीं लगा हुआ है, लेकिन शॉप का मैंने आपको आउटर लोकेशन और कार्ड दिखा दिया है। ऑनलाइन यहाँ पर आप खरीदारी करने से बचिएगा क्योंकि मिट्टी का मामला है, टूट फूट जाए तो खामखा आपका भी नुकसान है और दुकानदार का भी। अगली दुकान पर मैं आ गई हूँ। यहाँ पर ना जो अच्छी क्वालिटी वाले एकदम मजबूत वाले दिए होते हैं ना, वो मिल रहे हैं। ये एक जो एक रुपये का एक मिलता है नॉर्मल सा जो आप वैसे जलाते हो वो अलग क्वालिटी और ये अलग क्वालिटी है, इस बात का ध्यान रखना। इसका प्राइस लगवाने की कोशिश मत करना क्योंकि ये अलग तरीके से, मजबूत तरीके से बनाए जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो मैं आपको दिखा रही हूँ इसे चौकड़ा कहते हैं, चौकड़ा अंकल ने यही बताया था। तो ये चौकड़े के अलग अलग पैकेट इन्होंने बना के रखे हुए हैं। इसके बाद आपको तुलसी दिया मिल जाएगा, इतना प्रिटी लग रहा था ये। इसमें आप देख सकते हो दोनों तरफ में जो है दिया रखने का बनाया हुआ है, पर अंकल ने बताया कि एक तरफ इसमें आप कैंडल लगा सकते हो और दूसरी तरफ आप इसमें दिया रख के भी जला सकते हो और वैसे घी या तेल डाल के भी जला सकते हो। तो वैसे देखो नीचे का ये बेस बड़ा सुंदर है, तो दिया इस पर रख के भी आप जला सकते हो। बाकी जैसी आपकी मर्ज़ी, पूरी पेटी लेनी है तो वो भी ले सकते हो। माँ लक्ष्मी के शुभ चरण आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, सजे हुए, पेंटेड भी मिलेंगे, सजे हुए भी मिलेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर भी करवा अंकल जी के पास में मिल रहा है, अलग अलग साइजेस में, छोटे बड़े सब आपको मिलेंगे। और देख सकते हो एक एक चीज़ पे लेस लगी हुई है, इतने प्यारे तरीके से सेम डिज़ाइन में सबको जो है पेंट किया गया है। तो एक एक चीज़ सबके किसी ना किसी के हाथों से होकर गुजरी है, आपके घर में आपके परिवार में आएगी, आपके त्यौहार को और अच्छा बनाने के लिए, आपको घर को सजाने के लिए। तो इस चीज़ की वैल्यू करना बिल्कुल बनता है। अंकल की दुकान के बिल्कुल बगल में यहाँ पर पूरा मूर्तियों का सेक्शन है और शायद ही इसमें कोई गॉड गॉडेसेस हैं जिनकी मूर्ति ना हो, सबकी है ऑलमोस्ट। भगवान धन्वंतरी की है। शिव परिवार देखिए, कई लोगों को मैंने सुना है कार्तिकेय के साथ मूर्ति चाहिए, कहीं नहीं मिलती। शिव जी, पार्वती जी, गणेश जी के साथ तो आपको मिल जाएंगे, लेकिन कार्तिकेय जी के साथ में मिलना बड़ा ही रेयर होता है। तो हनुमान जी की मूर्ति है यहाँ पे, सब पे छोटे छोटे आप देख सकते हो प्राइस टैग लगे हुए हैं। लक्ष्मी गणेश जी के हर साइज़ हर डिज़ाइन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। दुनिया की सबसे छोटी और प्यारी सी चीज़ और सबसे प्यारा खूबसूरत गिफ्ट आप देख सकते हो। मेरे हाथ पर आ गए लक्ष्मी गणेश जी, इतने प्यारे इतने प्यारे हैं और बिल्कुल छोटी सी, जिनमें इयरिंग आते हैं ना, उतनी छोटी सी डिब्बी में भैया जी ने रखा हुआ था। मेरे घर में ऐसी बहुत साल पहले बड़ी मूर्तियाँ थी, उनको देख के बस मुझे वही याद आ गया। तो पीछे आप देख रहे होंगे ये सारे डेकोरेटिव हैं, इतने सुंदर मैं बता नहीं सकती। बस पॉलीथिन चढ़ा हुआ था ताकि मूर्तियाँ ख़राब ना हो डस्ट वस्ट से बचाने के लिए, नहीं तो मैं आपको ज़रूर दिखाती। पीछे आप देख सकते हो यहाँ पे माँ जगदम्बा जी की भी मूर्ति है, ये पूरी बाईस इंच की है। इसमें आपको अलग अलग साइज़ मिल जाएंगे, ठीक है। तो जो भी आप लेना चाहो इंच वाइज आप देख के अपने मंदिर का मेजरमेंट वगैरह लेके उस हिसाब से मूर्ति यहाँ पर लेकर जा सकते हो। तो ये मैं पूछ रही थी भैया जी से, उन्होंने बोला कि ये भगवान धन्वंतरी हैं, लेकिन ये भगवान धन्वंतरी नहीं हो सकते। आप कमेंट करके बताइएगा कि ये ऑरेंज वाली मूर्ति किसकी है। वेल, यहाँ पर भगवान कुबेर जी की, विष्णु जी की, विष्णु जी की, लक्ष्मी जी के साथ में इस तरीके की भी मूर्तियाँ आपको तमाम मिल जाएंगी। तो kumhar colony के अंदर जब आप जाओगे ना तो सामने आपको एक मंदिर दिखेगा, मंदिर के बिल्कुल सामने अंकल जी की शॉप मैंने दिखा दी। और यहाँ पर आप देख सकते हो एक दीदी जी अभी भी मटकियों को पेंट कर रही हैं। और मैंने पूछा तो उन्होंने बताया कि एक एक मटकी को इस तरीके के इतने साइज़ में पेंट करने में कम से कम दस मिनट लगते हैं। तो आप लगा लो उनके <laughs> ना ना करते भी सौ डेढ़ सौ मिनट इसमें लग चुके होंगे। पीछे जितना भी आप देख रहे हो काफ़ी कुछ पेंट करने के लिए रखा हुआ है और काफ़ी कुछ हो चुका है। सामने बहुत ही सुंदर फीचर्स के साथ में लॉर्ड बुद्धा जी के यहाँ पर आप स्टैचूज़ देख सकते हो। ये अभी तैयार होने के बाद में आपको इस प्राइस में मिलेंगे, ठीक है। आप रॉ अगर पसंद करते हो मिट्टी वाला लुक तो उस तरीके से भी ले सकते हो, लेकिन ये सब पेंट होने के लिए रखे हुए हैं। और आप फीचर्स और फिनिशिंग देख सकते हो, बहुत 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 कमाल की है, काबिल तारीफ़ है एक एक चीज़। नेक्स्ट आपको जो मैं शॉप दिखाने जा रही हूँ, इनके पास मैं पिछले साल भी आई थी और इस साल भी मैं यहाँ पर पहुँच गई। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको दिए दिखा देती हूँ जो कि तीन रुपये का है, ये सजा हुआ। और यहाँ पर भी पूरी मार्केट में आपको एक रुपये का एक दिया या बल्क में लेते हो तो और भी सस्ता मिल जाता है, ठीक है, पचास पैसे या पिचहत्तर पैसे के हिसाब से वो मिल जाता है। लेकिन इतनी दूर आप प्लेन दिए लेने तो आओगे नहीं, आप कुछ ना कुछ डेकोरेटिव और डिफरेंट आइटम चाहते हो तो वो सब मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ। ये भैया जी की शॉप है लक्ष्मण दास प्रजापत के नाम से, ठीक है। तो इनके पास पीछे आप देख रहे हैं तो फ्लोटिंग फ्लावर्स मिल जाएंगे। यहाँ पे सिर्फ दिए और मिट्टी का काम नहीं है, बड़ी ही अच्छी अच्छी यूनिक चीज़ें आपको मिलेंगी। पीछे आपको बेल्स मिल जाएंगी जो कि सारी की सारी सिरामिक मटेरियल में है और इनमें आप बल्ब भी लगा सकते हो, होल्डर टांग के आप इसमें बल्ब भी जला सकते हो। तो इसकी रेंज मैंने कोट कर दी है, कुछ छोटे साइज़ हैं कुछ बड़े साइज़ हैं। साथ ही साथ यहाँ पर दिया रखने के लिए इस तरीके से हैंगिंग वॉल डेकोर मिल जाएगा, राइट। इनकी शॉप पर बहुत तरीके की वैरायटी आपको मिलेगी। ये देखिए नए ज़माने के जितने भी कार्टून कैरेक्टर्स हैं वो आपको भैया के पास में सारे मिट्टी में मिलेंगे। एंग्री बर्ड है, ट्वीटी पाई, ये सब आपको मिल जाएंगे। तो सिंगल सिंगल का प्राइस है यहाँ पर। और आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगी, इस मार्केट में जब भी आप आओ अपने बच्चों को ज़रूर लाना, उनको इस मार्केट का टूर आप ज़रूर करवाइएगा। तो भैया के पास इस तरीके के आपको हैंगिंग दीवाज मिल जाएंगे अलग अलग कलर पेंट में। हैंगिंग दीवाज के और भी मार्केट में कई डिज़ाइन है, मैं आपको आगे दिखाऊंगी। छोटे छोटे यहाँ पर दिया आप देख सकते हो, बहुत ही डिज़ाइनर है सारे के सारे। पीछे भैया ने गठरियाँ बना के रखी हुई हैं, वही एक रुपये के एक दिए की, और ये आपको मिल जाएगा। ये देखिए यहाँ पर लक्ष्मी माता के चरण का कितना प्यारा पेयर है, तो इसमें आप दिया भी जला सकते हो और लक्ष्मी चरण तो ये है ही। तो ये पेयर का ही प्राइस है, मतलब मेरे हाथ में दो है ना, तो ये चालीस रुपये का आपको मिल जाएगा। ये रिटेल वाले प्राइस में आपको बता रही हूँ। Then यहाँ पे भी तुलसी दीवा है, इनका भी बड़ा ही सुंदर लग रहा है। ओम का, स्वस्तिक का, त्रिशूल का इसमें डिज़ाइन बना हुआ है। और आपको ये कैम्फर वाला डिस्पेंसर मिल जाएगा। ये लाइट के साथ में आपको जो मिलेगा, जिसमें लाइट जलती है, वो डेढ़ सौ का है, बिना लाइट वाला आपको अस्सी नब्बे का मिल जाएगा। अंदर आप ये पीछे जितना भी देख रहे हो ये सब फाउंटेन्स हैं। ये मुझे बहुत देर बाद पता चला, मैं तो इन्हें मूर्तियों की तरह ही देख रही थी। ये सब फाउंटेन्स भैया ने तैयार किए हुए हैं। अभी आपको एक एक चीज़ करके दिखाऊंगी मैं। ये मर्तबान आपने देखा, छोटा साइज़ है, ये बड़ा साइज़ है। पिछले साल भी भैया के पास मैंने ये सब चीज़ें आपको दिखाई थी, तो मेरी भी याददाश्त वापस आ रही थी भैया की शॉप पर जब मैं आई ना कि भैया मैंने ये दिखाया था, वो वो दिखाया था, वो सब दिखाओ इस बार कहाँ है। तो पीछे इनकी पूरी वर्कशॉप है।
यहाँ ये सब मैंने बताया आपको बना बना के रखे हुए हैं। एक एक चीज़ हाथों से तैयार की जा रही है, एक एक चीज़। ये देख सकते हो आप, बेड कॉर्नर है पूरा थ्री डी लुक में और बड़ा ही सुंदर लग रहा है ये। कॉर्नर का प्राइस मैंने कोट कर दिया है, इसमें छोटे बड़े हर तरीके के साइज़ आपको मिल जाएंगे। ओके, और पीछे ये देखिए, ये बहुत कुछ अभी जो है पेंट होने के लिए रखा गया है। तो इनकी जो कला है, उनकी जो मेहनत है, उसको सलाम तो है ही, लेकिन असली सलाम, असली अप्रिसिएशन तभी मिलेगा जब आप यहाँ पर आके ख़रीदारी करेंगे। हर कोई चाइनीज़ लाइट्स के पीछे भाग रहा है, दिए भी चाइनीज़ आ रहे हैं, पानी डाल के चला लो, मतलब चाहते क्या हो? हमारा रिचुअल, हमारा जो बेसिक कल्चर है, अगर वो बचेगा ही नहीं तो त्यौहार मनाने का मज़ा ही नहीं है। अगर दिवाली और आपने मिट्टी के दिए में दिया नहीं जलाया तो क्या जलाया? तो हम तो बचपन से ये चीज़ पढ़ते आ रहे हैं ना कि राम जी चौदह वर्ष वनवास करके आए और फिर सभी अयोध्या वासियों ने घी के दीपक जलाए। आप घी का मत जलाओ, लेकिन दीपक तो जलाओ कम से कम। तो पीछे अभी मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये जो फाउंटेन्स है ना, फाउंटेन्स आपको वो गोल मर्तबान और ये स्टैंड के साथ में मिलेंगे। ये पूरा तीन का सेट है, काफ़ी बड़े साइज़ का जो मैंने आपको बताया पैंतालीस सौ का। और बाकी अगर आप सिंगल सिंगल लेना चाहते हो जो ऊपर रखे हुए हैं, सिर्फ फाउंटेन, जैसे ये मैं आपको दिखा रही हूँ मोर और राधा कृष्णा, सिर्फ फाउंटेन अगर आप लोगे तो ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का आपको मिल जाएगा। अभी मैं आपको ये चीज़ें टुकड़े टुकड़े में दिखा रही हूँ, अभी पूरा सेटअप दिखाऊंगी। कई लोगों ने पूरा सेट करके दिखा रखा है कि आपको घर में कैसे सजाना है। तो ये सारे फ्लोटिंग जलीय जीव हैं, बड़े ही प्यारे सिरामिक के बनाए हुए हैं, पानी में डूबेंगे नहीं, सारे फ्लोट करेंगे। और ये देखिए बाहुबली वाला, ये बड़ा फेमस हुआ है, उसी तरीके का बनाया गया है शिवलिंग, और ये बहुत भारी था, बाहुबली नाम भी रख दिया गया है इसका, और ये काफ़ी भारी भी था। तो पीछे छोटा वाला है और ये आगे बड़ा वाला है मेरे हाथ में। अब मैं आपको छोटा भी दिखा देती हूँ। तो ये सिंगल भी आप ले सकते हो अपने घर के लिए। बाकी यहाँ पे सिरामिक के दिए भी हैं रंग बिरंगे, और छोटी छोटी मटकियाँ हैं जो कि आप बच्चों को खेलने के लिए दे सकते हो। इनमें चटनी, अचार इस तरीके से सर्विंग भी कर सकते हो। ये सारी की सारी सिरामिक की बनी हुई है, ठीक है। सभी के प्राइजेस मैंने पूरी कोशिश की है भैया से पूछ कर आप लोगों को बताने के। इनका कार्ड भी आपको शेयर कर दिया है, अभी शॉप का आउटर लुक भी दिखा दूंगी। तो कमेंट करके बताओ किस किस ने बचपन में इन वाले टी कप सेट में खेली खेली की है। ये यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ का मिल रहा है, अपने बच्चों को ले जाकर ज़रूर देना अगर उन्होंने इसमें अभी तक चाय नहीं पी है तो। तो ये सब दिए दीपक आपको मिल जाएंगे। पीछे पूरा ये देखो ऊपर से लेकर नीचे तक भैया का शॉप बड़ा ही सुंदर लगता है, मन करता है यहाँ पे बैठ के ना बहुत सारी फ़ोटोज़ क्लिक करवाओ। तो ऊपर भी आप देख सकते हो खुशांश हैंडीक्राफ्ट्स नाम से बोर्ड लगा है, और ये एक ही है जो मैंने आपको बताया, प्रजापत शॉप और खुशांश हैंडीक्राफ्ट्स, ये एक ही है। तो फ्रंट पे पूरा सेल वाला है, पीछे भैया की वर्कशॉप चलती है। इस मार्केट में आप सेवन डेज़ आ सकते हो, सेवन डेज़ कभी भी, दिवाली तक तो फ़िलहाल सेवन डेज़ है ही। तो जूम करके मैंने आपको नंबर भी दिखा दिए हैं। ऑनलाइन के लिए मैं पर्सनली रिकमेंड नहीं करूँगी, बेस्ट है कि आप मार्केट में आकर ही ख़रीदारी करें। तो ये सब थोड़े बड़े भारी भरकम आइटम थे, अभी हम छोटे छोटे वाले आइटम देख लेते हैं। जैसे कि ये मटकी है पूरी, इसमें मोम आपको भरा मिलेगा। तो इनकी रेंज मैंने यहाँ पे लिख दी है, कुछ छोटे साइज़ हैं कुछ बड़े साइज़ हैं। इस तरीके के आपको पूरे पैक्स मिल जाएंगे, छोटे साइज़ बड़े साइज़ सब हैं।
कलर चॉइस आपकी अपनी है, जो मर्ज़ी आप ले सकते हो। मुझे जो बेस्ट चीज़ लगी वो इनकी पैकेजिंग है। अगर आप यहाँ से ख़रीदो और सीधे मतलब आपको कुछ नहीं करना, आपने सामने किसी को गिफ्ट कर दिया या शॉप पर अपना रख लिया सजा के, पैकेजिंग इतनी सुंदर है। तो ये मैंने आपको जो दिए दिखाए ये सब फ्लोटिंग वाले हैं, ये भी आप यहाँ से ले सकते हो। जो दिए और कैंडल आते हैं ना जिनमें खुशबू निकलती है और ये सब, वो यहाँ पर मैंने कहीं नहीं देखे। इसके बाद ये पूरा पचास दियों का सेट है, पचा मतलब पच्चीस ऊपर है, पच्चीस नीचे हैं, वो बाकी पच्चीस नज़र नहीं आ रहे। तो ये आपको मिल जाएगा मात्र डेढ़ सौ का। इस तरीके के आपको <laughs> फ्लोटिंग वाले फ्लावर्स मिल जाएंगे। तो इसमें पानी में आप डालोगे तो उनके संपर्क में आके इसमें लाइट जलने लगती है, बस ये बात है, ठीक है। तो ये आप ले सकते हैं। अभी मैं इनका आगे आपको यूज़ दिखाऊंगी पूरा पूरा। ये आ गए भाई चमत्कारी दिए जो कि पानी से जलते हैं। मुझे पर्सनली ये चीज़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी।
पता
सेम बात जब मैंने भैया को बोली तो उन्होंने कहा कि मैम अब जो गरीब इंसान तेल नहीं खरीद सकता वो पानी के दिए जला रहे। अब ये पानी के दिए भी सौ रुपये के छः हैं। सौ रुपये में तो थोड़ा सा सरसों का तेल खुला आप मार्केट से ले आओ और एक एक रुपए के दिए तो वैसे ही मिल रहे हैं।
तो अब
बताओ गरीब इंसान सौ रुपये के छः दिए लेगा या सौ रुपये में वो कम से कम चालीस पचास दिए सरसों के तेल से ही जला लेगा। खैर चलिए अगली दुकान पर बढ़ते हैं। यहाँ पर भी देख सकते हो आप पैकेट तैयार करके रखे हुए हैं और ये फिर से वही वाले दिए मैं आपको दिखा रही हूँ, एकदम सॉलिड वाले। ये एक रुपये के एक वाले नहीं हैं, ये कलर में भी इन लोगों के पास में अवेलेबल है। आप चाहो तो कलर कंट्रास्ट के साथ में ले सकते हो। और दिए तो जितनी दुकानों पर जाओगे उतने नए नए डिज़ाइन आपको देखने को मिलेंगे। ये देखो हर शेड हर डिज़ाइन है। और नीचे अब एक अंकल के पास में आ गई हूँ। ये देखो बिल्कुल ऐसा लग रहा है मेरे हाथ में प्लास्टिक वाला दिया है अभी जो मैंने आपको दिखाया, जबकि ये टेराकोटा में है। सिर्फ तीन रुपये का एक दिया आपको मिल जाएगा। इसमें भी कई सारे आपको डिज़ाइंस मिलने वाले हैं। जितने भी बूढ़े थोड़े से शॉपकीपर होते हैं ना, जैसे दादाजी टाइप के, उनको मैं कम ही डिस्टर्ब करती हूँ क्योंकि वो बेचारे इरिटेट हो जाते हैं। उनको एक ही मतलब है कि मुझे दुकान पर बैठाया गया है तो मुझे सामान बेचना है, पैसे लेने हैं। <laughs> लेकिन जब मेरे जैसा यूट्यूबर पहुंच जाए और अंकल इसका रेट क्या है, इसका रेट क्या है, तो वो थोड़े इरिटेट हो जाते हैं। तो अंकल से मैंने पहले शॉपिंग कर ली, उसके बाद उनसे थोड़े से रेट्स मैंने पता किए। सो यहाँ पे एक और प्यारा सा हैंगिंग दिया मैं आपको दिखा रही हूँ और इनके डिज़ाइंस भी बहुत खूबसूरत हैं। पेयर का प्राइस है जो यहाँ मैंने कोट किया है, जैसे एक में शुभ लिखा है, एक में लाभ लिखा है, है ना। इस तरीके के देखो कितने सुंदर लग रहे हैं, ये हाथ के पेंट हैं सारे, बहुत ही प्यारे प्यारे डिज़ाइंस। और इसी तरीके के आपको शुभ लाभ वाले मिल जाएंगे बिना दीपक के। तो ये देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं, लगाए हुए भी अच्छे लगते हैं और साल भर आपको इन्हें कहीं छेड़ने की, उतारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे लड़ियाँ वगैरह, लाइटिंग ये सब हटाना पड़ता है, ये सब टंगा भी रहेगा तो बहुत सुंदर सा लगने वाला है। क्योंकि आप तो चाहते ही हो कि भगवान साल भर आपके घर में शुभ लाभ देते रहें। अगला मैं आपको दिखा रही हूँ छोटू साइज़ से लेके बड़े साइज़ का मिट्टी का ही टेम्पल, जिसकी स्टार्टिंग यहाँ पर थर्टी रुपीज़ से हो जाती है। और यहाँ पर एक गुड़िया सी बच्ची बैठी थी, कहती दीदी मुझे कैमरे में मत लेना। मैंने कहा ओके मैम, आपका हुक्म सर आँखों पर।
बेबी मैं भी अपने आप को वीडियो में नहीं दिखाती, तो हम दोनों की ट्यूनिंग जम गई। तो यहाँ पे बड़े से बड़ा मंदिर भी आपको सत्तर रुपये का मिल जाएगा। फिर से यहाँ देखिए, अब जो ये दिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये एक रुपये वाली क्वालिटी है। और इसके बाद आपको बड़े वाले दिए चाहिए, पूरा सेट बना के रखा हुआ है, सेट बनाया हुआ है, खरीद लो, कोई दिक्कत नहीं है। बस थोड़ा सा अलट पलट के देख लेना कि कहीं से कोई क्रैक ना हो, कुछ टूटा फूटा ना हो। तो इसमें हर शेप हर डिज़ाइन आपको मिल जाएगा। और देखो यहाँ से ख़रीदारी करने से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इन सब चीज़ों को आप बिल्कुल सलामती के साथ अपने घर पहुंचाएं। मैं अपने बैग में जितना आ सकता था उतनी शॉपिंग की, घर पहुंची और मेरी हार्ट बीट बढ़ी हुई थी कि भगवान कहीं कुछ टूट ना गया हो। तो देखिए अब पिछले ही थोड़ी दुकानों पर जो जो आइटम मैंने आपको दिखाया, अब उनका अगली दुकानों पर यूज़ दिखाया गया है। अभी एक एक करके मैं आपको दिखाऊंगी। इनके पास में भी हैंगिंग देखो कितनी सुंदर है। अब देखो मेरा ब्लॉग देखने का आपको ये फ़ायदा हो गया कि आपको डिज़ाइंस पता चल गए। मैंने कोई चीज़ कहीं किसी शॉप पर ले ली, अगली शॉप पर मैं गई, वहाँ पर और भी अच्छे डिज़ाइंस थे।
पर मैं
मैंने अब एक बार जो लेना था वो ले लिया फिर उस तरीके का। तो आप कम से कम आइडिया लेकर जाओ कि मार्केट में क्या क्या चीज़ें नई नई आई हुई हैं। प्राइस आपको वही पे करना है, लेकिन चीज़ कुछ आप ऐसी मनपसंद लेकर जाओ, कुछ हट के लेकर जाओ कि आपकी उससे नज़रें ना हटे फिर। तो ये सारे डिज़ाइनर कॉन्सेप्ट हैं, एक से बढ़कर एक मल्टी कलर में शुभ लाभ के, और ये बहुत ही क्यूट है यार। अभी यही सब चीज़ें आपको पता है इसी मार्केट से जाती हैं, ये जितनी भी एग्जीबिशंस लगती हैं, दिल्ली हाट्स हो गए, सब चीज़ें यहीं से जाती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर इनके पास ये पूरा ट्रे बनाया हुआ है बीस दियों का। अब ये देख रहे हो ना आप, ये वाले जो दिए हैं ये ऊपर से चौड़े हैं, तो ये एक रुपये वाली क्वालिटी नहीं है। तो फाइनली अभी मैं शो स्टॉपर चीज़ दिखा रही हूँ इस मार्केट की।
ये
ये जब आप मार्केट में लाइव देखोगे ना, बिल्कुल मोहित हो जाओगे, इतना प्यारा सेटअप है। देखिए यही सब मैंने आपको थोड़ी देर पहले शॉप में दिखाए थे, तो भैया ने तो पॉलीथीन में ढके हुए थे, यहाँ आंटी ने पूरा सेटअप लगा रखा है। नीचे मर्तबान है, उससे नीचे देख सकते हो ये आपका स्टूल है, फिर मर्तबान है, उसमें पानी भरा हुआ है और वो सारे फ्लोटिंग जीव जंतु, जलीय जीव इसमें हैं। इसी तरीके से यहाँ पर लॉर्ड शिवा का है, ठीक है, लॉर्ड बुद्धा का, लॉर्ड गणेशा, ऐसे बहुत सारे आपको मिलेंगे जो भी आप लेना चाहो। तो ये वाले जो हैं बिना स्टूल के थे इसलिए थाउजेंड रुपीज़ के हैं, ठीक है। इसमें शिव जी की मूर्ति है और नीचे मर्तबान लगा हुआ है। तो टेराकोटा फैंसी आइटम नाम से ये वाली दुकान है जहाँ मैंने आपको ये सब आइटम दिखा दिए हैं। आप मार्केट में बस सीधा सीधा चलते जाइए, left hand right hand side पर सारी शॉप्स ऑलरेडी आपको मिलती चली जाएंगी। तो I hope आपको वो सेटअप समझ में आ गया होगा। अगली जो मैं आपको शॉप दिखा रही हूँ ये अजय कुमार भाई जी की है। इनका मुझे कार्ड नहीं मिल पाया, लेकिन कॉन्टैक्ट नंबर मैंने ज़रूर मेंशन कर दिया है। तो इनके पास में आपको लक्ष्मी गणेश जी की बहुत ही सुंदर सुंदर मूर्तियाँ मिल जाएंगी। छोटे से छोटे डिज़ाइन में भी पूरी कलाकारी की हुई है, उनके एक्सप्रेशन, उनके फीचर्स, सूंड किस तरफ होनी चाहिए, नथ, उनका एक एक चीज़ बहुत ही ब्यूटीफुली बनाया गया है। तो बड़े से बड़ा, महंगे से महंगा भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। अ, बाकी पीछे जितनी भी आप मूर्तियाँ देख रहे हैं अलग-अलग गॉड गॉडेसेस की आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। देखिए कितनी प्यारी पार्वती जी, इतनी खुश पार्वती जी मैंने <laughs> किसी मूर्ति में आज तक नहीं देखी।
बहुत प्यारी। और अगली बात आती है चॉइस करने की कि आपको कुल्हड़ में लस्सी पीनी है या कुल्हड़ में चाय पीनी है। मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताना कि कुल्हड़ में आपको चाय ज़्यादा पसंद है या कुल्हड़ वाली लस्सी आपको ज़्यादा पसंद है। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे जो स्टार्टिंग है वन रुपीज़ एट्टी पैसा से हो जाती है और जो लोग ऑब्वियस ही बात है ज़्यादा क्वांटिटी परचेज़ करते हैं तो उनको और भी सस्ता लग जाता है। तो वन टाइम यूज़ ये ज़रूर होता है, लेकिन इसका जो मज़ा है, इसका जो स्वाद है, वो इस दुनिया का नहीं रहता, फिर वो अल्टीमेट ही होता है। तो जिसने भी कुल्हड़ का स्वाद लिया हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे एक बहुत ही सुंदर सा डेकोरेटिव दिया मैं आपको दिखा रही हूँ, मोर की शेप में है। इसमें सेम भैया ने बताया कि बीच में लौ बनाई जाती है और उसके चारों तरफ आप घी तेल जो भी जलाना चाहो डाल सकते हो। तो इसका प्राइस मैंने कोट कर दिया है। इसी तरीके का एक और प्यारा सा पीस है, सेम कॉन्सेप्ट में, बस डिज़ाइन यहाँ पे चेंज आपको मिलते रहेंगे। सो भैया जी की शॉप भी आपको मिल जाएगी, बिल्कुल खुलेआम सारा लोकेशन है। और ये भैया जी बैठे हुए हैं, हर तरीके की टेराकोटा वाली कलर्ड सभी मूर्तियाँ यहाँ पर अवेलेबल हैं। इनसे मैं थोड़ा सा आगे बढ़ी तो यहाँ पे मुझे जो दीपक मिला, इसमें ऊपर कांच भी लगाया गया था। पहले जो मैंने आपको दिखाया इसमें कांच नहीं था, इसमें ढका रहेगा। और यहाँ पर और भी कलर्स मुझे देखने को मिले। पहले जो मैंने दिखाया उसमें प्लेन था। मुझे पर्सनली टेराकोटा जो प्लेन है ना, बिल्कुल मिट्टी मिट्टी का कलर, वो बहुत सुंदर लगता है। सिर्फ एक दिवाली ही ऐसा मौका है जिसमें हमें वो कलर जो है चूज़ करने का मौका मिलता है। बाकी तो रंग बिरंगी दुनिया सारी चलती रहती है। तो इसमें अगर आपको कलर वाले पेंटेड चाहिए वो मिल जाएंगे, टेराकोटा लुक का चाहिए तो वो भी मिल जाएगा। प्राइस यहाँ पर सेम है। और इनके पास में भी दिए वगैरह सब कुछ है, रिपीट कुछ नहीं करूँगी। इसके बाद एक अंकल जी की मैं शॉप पर गई, इनसे मैंने पिछले साल मूर्ति ली थी, तो मैंने सोचा इस बार इस साल भी इन्हीं से लेते हैं। पर इस साल अंकल ने ना पूरा अपना होलसेल किया हुआ था, वो किसी को भी रिटेल नहीं दे रहे थे। तो शॉपकीपर्स के तो बहुत ही बल्ले बल्ले है इस मार्केट में। अगर आपने अभी तक अपनी शॉप के लिए परचेजिंग नहीं की है तो मार्केट में आके आप ज़रूर ख़रीदारी कर सकते हो। और रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अपनी तरफ से भी थोड़ा सा ऐसा तैयारी करके जाइएगा कि आप जो भी सामान ख़रीदें उसमें किसी तरीके की टूट फूट ना होने पाए, क्योंकि आप सब उत्तम नगर में तो रहते नहीं हो, कोई मेट्रो से आएगा, कोई ऑटो से आएगा, कोई कार से आएगा, तो हर चीज़ को संभाल के लेके जाइएगा। एक ये चीज़ है बस जो मैं मिस कर गई, अब वीडियो में देख रही हूँ तो फिर से इसकी याद आ रही है, बस उस टाइम वीडियो ही बनाती रह गई। एट्टी रुपीज़ का इतना प्यारा टेराकोटा का घर है ये, आप इसमें इसे घर में रख दो बस किसी कॉर्नर में और आपकी नज़रें नहीं हटेंगी। इस छोटे से घर को देख के मुझे पूरा मालगुड़ी डेज़ याद आ जाता है। और इन्हीं की शॉप पे <laughs> इतना प्यारा क्यूट चूहा है जिसे मैं खुशी-खुशी अपने घर में पाल सकती हूँ, क्योंकि ये ओरिजिनल नहीं है, ये सिर्फ फोर्टी रुपीज़ का था। तो मार्केट में इतनी प्यारी चीज़ें हैं, मैं क्या ही बोलूँ। जब आप यहाँ जाओगे ना, आपको ऐसा लगेगा कि आप किसी मेले में आ गए हो या अपने बचपन में पुराने टाइम में आ गए हो। इसीलिए आपसे कह रही हूँ अपने बच्चों को यहाँ पर लेकर ज़रूर एक बार कोशिश करना जाना।
यहाँ पे देखिए कितना खूबसूरत सा हाथी है, सजैला पूरा सजा हुआ है, शेर, तोता, कुत्ता, बिल्ली, चूहा सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा। ऊपर सेठ जी भी हैं, सेठानी जी भी हैं, या एक वो होता है ना जिसकी मुंडी हिल रही होती है वो भी यहाँ पर मिल जाता है। तो ये सब आइटम है। इसके बाद एक दुकान पे इस तरीके का केरी डिज़ाइन में बड़ा ही प्यारा ब्रॉन्ज कलर का दिए का ये पैक है, ओनली रुपीज़ फिफ्टी। अभी थोड़ा सा आप पॉश एरिया में चले जाओगे तो ये डबल प्राइजेस में वहाँ पर मिलने लगेगा। तो सारी बात आपकी सहूलियत की है, अगर आप इस मार्केट में आके ख़रीदारी कर सकते हैं मोस्ट welcome. साल में एक ही बार आना होता है कम से कम, इस दिवाली तो आइए, ज़रूर आइए। तो केरी वाले डिज़ाइंस में अलग अलग कलर हैं, बड़े ही प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर आपको मिल जाएंगे पूरी ही मार्केट में। अगली जो मैं शॉप दिखा रही हूँ यहाँ पर भी आपको दिवाली का डेकोरेशन, ऐसा आर्टिफिशियल रंगोली सब मिल जाएगा। और लोगों के पास टाइम कम है तो वो इसलिए वो कोशिश करते हैं कि सब कुछ बस रेडीमेड मिल जाए, हमें कुछ करना ना पड़े। तो टेन पीस का ये पैक रहेगा फोर फिफ्टी रुपीज़ का। एक पैकेट टंगा हुआ है ना, ऐसे आपको दस पैकेट मिलेंगे चार सौ पचास के। इसमें छोटे बड़े साइज़ सबके अलग अलग हैं। नीचे यहाँ पर आपको सौ पेयर मिलेंगे लक्ष्मी माता के पैरों के, सौ रुपये में, सौ रुपये में सौ पेयर, ठीक है। तो आप देख सकते हो अच्छे खासे मार्जिन में आगे सेल हो जाएगा। और यहाँ पर आपको करवा चौथ की थाली, लोटा और छलनी भी मिल रही है। और इसमें जो है कथा जिस पर लिखी होती है वो वाला कैलेंडर, सॉरी कैलेंडर बोलूँ क्या बोलूँ, कैलेंडर नहीं बोलना चाहिए, कथा का वो पेज भी है, वो है इसमें। इसके अलावा यहाँ पे आपको स्वास्तिक के स्टिकर मिल जाएंगे, शुभ लाभ के मिल जाएंगे, करवा के, इस तरीके के सब मिल जाएंगे। ये पूरा मेरे हाथ में जो आप बंडल देख रहे हो ये ट्वेंटी रुपीज़ का है। तो आपको अगर पूरे बंडल की नीड है ले सकते हो। ये भैया जी का मुझे कोई कार्ड नहीं मिला, ऊपर यहाँ पर बस ठंडी हवा खाता हुआ एक बैनर फड़फड़ा रहा है, देख सकते हो। तो ये मुख्तार भाई रंगोली रंगोली वाले, ठीक है, इनका जूम करके आपको नंबर दिखा दिया है, इनके पास आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे रंगोली कलर आपको मिल रहे हैं, ब्राइट वाले, पेस्टल वाले भी हैं और डार्क कलर्स भी हैं। तो सेवेंटी रुपीज़, सिक्सटी रुपीज़ में पूरा पैक आप यहाँ से ले सकते हैं। सेवन डेज़ ये मार्केट ओपन है। तो अब देख लेते हैं कि इतनी सुंदर सी मार्केट में जाना कैसे है। यहाँ पर जाने के लिए मैं बताऊँ, मैं तो ऊबर वाली बाइक बुक करके गई थी, तो सब कुछ मैंने अच्छे से ध्यान से देख लिया है। यहाँ पर उत्तम नगर ईस्ट का जो मेट्रो स्टेशन है सबसे नियरेस्ट है। यहाँ से लेफ़्ट में एक सड़क जाएगी, वैसे ये टू वे है, आना जाना दोनों है। उत्तम नगर ईस्ट मेट्रो स्टेशन के बिल्कुल पास में जो लेफ़्ट में सड़क जाती है उसमें आपको जाना है। लैंडमार्क के तौर पर बता दूं कि राइट हैंड साइड पर आपके महाजन हॉस्पिटल पड़ेगा। अगर राइट हैंड साइड पे महाजन हॉस्पिटल है समझ जाना आपकी बिल्कुल ठीक जा रहे हो। तो यहाँ से बिल्कुल आपको सीधा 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 जाना है जब तक कि सामने आपको एक तिरंगा झंडा ना दिखना लगे, ठीक है। जैसी तिरंगा झंडा दिखने लगे ना, उससे बिल्कुल जस्ट पहले जो सबसे आखिरी गली है उसमें आपको राइट में मुड़ना है और उसका लैंडमार्क है गोपी जूस वाला, ठीक है। गोपी जूस वाला जैसे ही कॉर्नर पे आएगा उसके बाद कोई गली है नहीं, उसके बाद सीधा तिरंगा झंडा आ जाता है क्योंकि, तो आपको गोपी जूस कॉर्नर से ही बिल्कुल राइट हैंड साइड पे मुड़ जाना है, ठीक है। कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है यार, दिल्ली छोटी सी, आराम से पहुंच जाओगे। हम तो पूछते पूछते गए थे। तो गोपी जूस कॉर्नर ध्यान में रखना।
यहाँ से आप राइट मुड़ जाओगे, ये भी एक लंबी सी गली है। राइट में आपको मंदिर मिलेगा जिसमें काफ़ी बड़ी सी हनुमान जी की मूर्ति, काफ़ी बड़ी सी शिव जी की मूर्ति है। मंदिर से थोड़ा से आगे आपको गुरुद्वारा मिलेगा। यहाँ से भी आपको बिल्कुल सीधा सीधा जाना है और आ जाएगा सामने टी पॉइंट। टी पॉइंट से आपको लेफ्ट हो जाना है, इसमें भी थोड़ा लंबा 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 चलना है। देखो इसमें ऑटो भी जा सकता है, कोई ऐसी बात नहीं है। तब तक इसमें सीधे जाना है जब तक आपको राइट हैंड साइड पर सन्नी इलेक्ट्रिकल्स ना मिल जाए। जैसे ही सन्नी इलेक्ट्रिकल्स आएगा उसके बिल्कुल बगल में kumhar colony है और ये सब आपको लोकल लोग भी वहाँ के गाइड कर देंगे। बाकी आप मैप का स्क्रीनशॉट ज़रूर साथ में लेकर जाना। कम से कम जो लोग सीरियसली चाइना बॉयकॉट की बात करते हैं वो इस मार्केट में ज़रूर आना और यहाँ से ज़रूर शॉपिंग करना।
ठीक है। अपना।
अपने कुम्हार भाई बहनों के लिए हम कम से कम एक बार तो इतना सपोर्ट कर ही सकते हैं। सो I hope आज ये वीडियो आपको पसंद आया है। इसी तरीके के और वीडियोस के लिए, शादी शॉपिंग और DIWALI shopping के लिए बने रहिए। Stay tuned and God bless.